देखे प्रस्ण है बित के कैंसे जिवा पर डाला गया लम को सम्मति भाजित करता है यह कोशन है इसे हल करते हैं कि सिद्ध करते हैं इसे सिद्ध करने के लिए आपका जो है एक ब्रित है और इस ब्रित पर केंडर है ब्रित के कैंसे जिवा पर डाला गया लम केंडर ओ है और जिवा आपकी एवी है एवी जिवा हो गई कहरा ब्रित के कैंडर से जो ग्यात है दिया है क्या क्या दिया है केंडर ओ दिया है आपकी जीवा जीवा ए भी दी गई है आप इसके बाद यह हमें दिया गया ग्याद क्या करना है जीवा से केंडर पर डाला गया लम जीवा को समिभाज़ करता है हमको ओ और यम ज्याद करना है राचना राचना हम करेंगे ओ केंडर से ओ केंडर से ए भी जीवा पर ए भी जीवा पर लंब खीचा देखें यह हम लंब को खीच देते हैं अब इस लंब को सत्यापित करने के लिए ओ पत्ति ओ पत्ति में यह लंब शीदा जो ओ लिखेंगे कोर अब बन गया यह हम पत्ति कर देंगे अब यह हम पत्ति करने के लिए लिखेंगे कोर ओ यहम ए ओ यहम ए बराबर कोर ओ यहम ओ यहम बी कोर कोर ओ यहम बराबर इसके बराबर है तथा जीवा ओ रेखा ओ बराबर ओ रेखा यह बराबर है दोनों त्री भुजों के तथा भुजा ए यहम बराबर भुजा बी यहम बराबर है सर्थ नियम नियम है कि जब दो भुजा जब दो भुजा एक कोंड आपसल बराबर है तो इस सर्थ अंसार लंब ओयम बराबर ओयम यही जब है हमें सीध करना था इस तरह से यहां आप समरूप त्रिभुज से यहां सर्वांग समता के नियम से इसे हम सिध कर सकते हैं अर्थात बीद के केंद्र से जिवा पर डाला गया अलम जिवा को समिभाइद करता हैं अर्थात वही प्रस्ण लंब होती है तो यह जो है इसी तरह सिध होता है अब आगे कि अब आगे